अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर दो टर्म्स हैं और दोनों टर्म्स परफेक्ट स्क्वायर हैं। काश दरमियान में माइनस साइन होता तो हम दोनों को होल स्क्वायर में कन्वर्ट करके A square minus B square यानी कि A plus B A minus B का फॉर्मूला अप्लाई करके फैक्टराइज करते, मगर यहाँ दो परफेक्ट स्क्वायर्स के दरमियान में प्लस साइन है। मगर यहाँ यह अच्छी बात है कि दोनों परफेक्ट स्क्वायर्स में जो पावर्स हैं वो मल्टीपल ऑफ फोर हैं, और आप जानते हैं जब कभी भी ऐसा हो तो हम फौरी तौर पर A square plus two A B plus B square का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। ए का मतलब फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट मतलब एट एक्स की पावर फोर, सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट एट, एक्स की पावर एट का स्क्वायर रूट एक्स की पावर फोर, ताकि टू जब फोर से मल्टीप्लाई हो ये वापस एट बन जाए। और आखिरी ब्रैकेट में हम लिखते हैं सेकंड टर्म का स्क्वायर रूट, तो y की पावर को हाफ कर दिया, ये हो गई y की पावर फोर। फिर आप जानते हैं पहले ब्रैकेट से वैल्यू देखकर टू के बाद पहले ब्रैकेट में लिख दी जाती है और आखिरी ब्रैकेट से वैल्यू देखकर टू के बाद सेकंड ब्रैकेट में लिख दी जाती है। यूं हमारे पास A square plus two A B plus B square का फॉर्मूला कंप्लीट हुआ जो कि बंद होने के लिए तैयार है। मगर इस फॉर्मूले को बंद करने से पहले हम बैलेंस करेंगे जो सवाल में हमें एक्सप्रेशन दी गई थी उस एक्सप्रेशन को अपने स्टेप से। तो आप देख सकते हैं मिडिल टर्म एक एडिशनल टर्म के तौर पर हमारे सामने है, तो इसको बैलेंस करने के लिए हमें एंड में माइनस करना पड़ेगा। तो मिडिल टर्म की जो कुल वैल्यू है वो बनती है two into eight sixteen, sixteen x to the power four y to the power four. तो अब हम यहाँ देख सकते हैं कि मिडिल टर्म्स कैंसिल हो जाएगी इस लास्ट टर्म से, यही वजह है कि हमारे पास यह बैलेंस हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे इस फॉर्मूले को बंद करते हैं, एट एक्स फोर और वाई फोर का होल स्क्वायर हो गया ये, क्योंकि ए की जगह एट एक्स फोर था, बी की जगह वाई की पावर फोर था, और माइनस साइन के बाद इस डिफरेंस को भी हम होल स्क्वायर में बंद कर देंगे। तो सिक्सटीन का स्क्वायर रूट बनेगा फोर और ये बनेगा x square and y square. मज़ीद अब हम इन दोनों ही टर्म्स को एक बार प्लस करके एक बार माइनस करके लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर A square minus B square का फॉर्मूला लग चुका है। तो ये बनेगा एट एक्स की पावर फोर प्लस वाई की power four plus four x square y square और एट एक्स की पावर फोर प्लस वाई की power four minus four x square y square. अब हम इसको अरेंज कर लेते हैं, तो एक्स वाली टर्म्स पहले आ जाएंगी। यहाँ पर एट एक्स की पावर फोर में एक्स है, यहाँ four x square y square में एक्स है, और पावर्स के मुताबिक हम यहाँ डिसेंडिंग ऑर्डर देख सकते हैं, और प्लस के बाद वाई की पावर फोर, फिर यहाँ eight x four minus four x square y square plus y की पावर फोर।
अब हम देखते हैं कि इनमें से कौन सा ब्रैकेट है जो मजीद आगे फैक्टराइज हो सकता है। तो यहाँ देखते हैं क्या फर्स्ट और थर्ड टर्म परफेक्ट स्क्वायर है, तो थर्ड टर्म तो परफेक्ट स्क्वायर है मगर फर्स्ट टर्म परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, एट का स्क्वायर रूट पॉइंट में आएगा, तो ये पहली टेस्ट में नहीं पास हो पाया। तो बाकी आगे टेस्ट थे कि तीनों टर्म्स क्या प्लस में हैं, तो बिल्कुल हैं। पावर क्या फोर के टेबल में आ रही है, तो बिल्कुल आ रही है, मगर ये पहली टेस्ट में फेल हो गया, इसलिए मजीद आगे फैक्टराइज हम नहीं करेंगे। और यहाँ तो दो दो जगह फेलियर है, तीनों टर्म्स का सेम साइन नहीं है, यहाँ माइनस आ चुका है, फर्स्ट टर्म परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, बस ये एक ही कंडीशन पूरा कर रहा है कि यहाँ पर जो वेरिएबल है उसकी पावर फोर है। तो बहरहाल हम इनमें से किसी भी ब्रैकेट को मजीद आगे फैक्टराइज नहीं करेंगे जब तक कि कोई भी तीन टर्म्स के एक्सप्रेशन तीनों कंडीशंस को पूरा ना करे, जिसको हमने बहुत तफसील से पिछले एपिसोड में डिस्कस किया। बिल्कुल वैसे अब यहाँ पर ये वाला सवाल देखते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है, यहाँ पर भी दो टर्म्स हैं, दोनों परफेक्ट स्क्वायर्स हैं, दरमियान में प्लस साइन है और बेस की जो पावर है वो मल्टीपल ऑफ फोर है, यानी कि अब यहाँ पर भी फौरी तौर पर A square plus two A B plus B square का फॉर्मूला लगाएंगे। ए की जगह फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट, लास्ट ब्रैकेट में सेकंड टर्म का स्क्वायर रूट, तो फोर का स्क्वायर रूट टू होता है, एस की पावर फोर का स्क्वायर रूट एस स्क्वायर हो गया, आर स्क्वायर देखकर यहां लिख दिया और यहां से टू एस स्क्वायर देखकर यहां लिख दिया। अब आप देख सकते हैं तो मिडिल टर्म नहीं थी, तो मिडिल टर्म को यहां पर कैंसिल करने के लिए आखिर में जो भी अमाउंट बना उसको माइनस कर देते हैं, टू टू ज़ा फोर, ये बन गया four R square S square. तो यहाँ पर अब सबसे पहले हम फॉर्मूले को बंद करेंगे क्योंकि अभी बिल्कुल बैलेंस है, मिडिल टर्म से मिडिल टर्म, यहाँ मिडिल टर्म से जो लास्ट टर्म है कैंसिल हो रही है और हमारे पास सिर्फ यही दो टर्म्स यहाँ बच रही हैं। मगर अब हम एडवांटेज लेंगे इन तीन टर्म्स का और फॉर्मूले में बंद करेंगे, ये बनेगा R square plus two S square का होल स्क्वायर, क्योंकि आप जानते हैं A square plus two A B plus B square whole square of A plus B के बराबर होता है। माइनस साइन के बाद यहाँ पर फोर का स्क्वायर रूट टू है, आर स्क्वायर का स्क्वायर रूट आर है, एस स्क्वायर का स्क्वायर रूट एस है, तो हमेशा की तरह हमने डिफरेंस को भी होल स्क्वायर में लिख दिया। अब दो ब्रैकेट्स हैं, दोनों पे स्क्वायर है, दरमियान में माइनस साइन है, इट मीन्स यहाँ पर A square minus B square का फॉर्मूला लगेगा जो बराबर होता है A plus B A minus B के। तो हम R square plus two S square को प्लस करके लिख देंगे टू आर एस के साथ और R square plus two S square में से माइनस करके भी लिख देंगे टू आर एस को। अब हम अरेंज कर लेते हैं, आर वाली टर्म्स पहले लिख लेते हैं, तो ये बना R square plus two R S plus two S square और R square minus two R S plus two S square.
अब चेक कर लेते हैं क्या इनमें से कोई ब्रैकेट मजीद आगे फैक्टराइज हो सकता है। तो किसी भी ब्रैकेट में फर्स्ट और थर्ड टर्म दोनों परफेक्ट स्क्वायर्स नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं टू परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता। साथ ही जो पावर्स है वो मल्टीपल ऑफ फोर भी नहीं है, और यहाँ पर हमें पता है कि तीनों ही कंडीशंस पर पूरा उतरना बहुत ज़रूरी है, जो हमने कंडीशंस लास्ट एपिसोड में डिस्कस की थी। तो यही इसका जवाब है, मज़ीद आगे फैक्टराइज नहीं हो सकता। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट एपिसोड में कुछ मज़ीद सवालात के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।